प्रोडक्ट को cancel हो गया हो तो उसको दोबारा से reorder करना है तो आपको उसी प्रोडक्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Flipkart पर cancel order को दोबारा से order kaise kare, या यूं कह सकते हैं आपकी Flipkart पर cancel order को दोबारा से कैसे मंगाए सेम प्रोडक्ट को सेम प्राइस पर। तो दोस्तों अगर आप भी एक Flipkart यूजर होंगे तो ऐसे में आपने एक चीज नोटिस की होगी कि जब कभी-कभी हम Flipkart पर किसी भी प्रोडक्ट का order कर लेते हैं तो order करने के बाद बाय मिस्टेक हमसे वो order cancel हो जाता है। तो ऐसे में हम सोचते हैं यार हमें फिर से उसी प्रोडक्ट को मंगाना था सेम प्राइस पर उसी प्रोडक्ट को। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप cancel order को दोबारा से order कर सकते हैं। तो बहुत ही शॉर्ट वीडियो होने वाली है, तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों Flipkart पर cancel order को दोबारा से order करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर आने के बाद Flipkart को ओपन कर देना होगा। तो जैसे ही आप ये अपने मोबाइल फोन में Flipkart को ओपन कर देंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ आपको नीचे बॉटम में कुछ ऑप्शन देख रहे होंगे, होम का, कैटेगरी का, नोटिफिकेशन का, अकाउंट का और कार्ट का। तो दोस्तों आपको कार्ट के साथ ही पीछे अकाउंट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, तो आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप भी अकाउंट्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ आपको पहले चार ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, order का, व्हाइट लिस्ट का, कूपन्स का, हेल्प सेंटर का। तो दोस्तों आपको ऑर्डर्स के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप भी अपने मोबाइल फोन में ऑर्डर्स के आइकन को क्लिक करेंगे तो थोड़ा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है, तो आपके सामने भी आपके सारे के सारे order आ जाएंगे। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि कैसे आप cancel order को दोबारा से reorder कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मैं यहाँ पर इस दूसरे प्रोडक्ट पर क्लिक करूंगा, तो जैसे ही मैं इस प्रोडक्ट पर क्लिक करूंगा तो जिस भी आपने प्रोडक्ट को cancel हो गया हो तो उसको दोबारा से reorder करना है, तो आपको उसी प्रोडक्ट पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने order कब किया था, आठ अक्टूबर को किया था और नौ अक्टूबर को मेरे से बाई मिस्टेक वो order cancel हो गया था। तो अब हमें सेम इसी पावर बैंक को सेम प्राइस पर मंगाना है, यानी कि पंद्रह सौ नौ में मंगाना है। कौन सा बीस हजार एम एच ये पावर बैंक है हमने तो बॉट वालों को, तो हमें सेम प्राइस में इसी प्रोडक्ट को order करना है। तो कैसे करेंगे, तो दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इसके नीचे नीड हेल्प का एक आइकन। तो दोस्तों आपको नीड हेल्प के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप भी नीड हेल्प के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ आपको कुछ नहीं करना है, आपके सामने भी कुछ चार पांच ऐसे इंटरफेस खुल के आ जाएंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको लिखना है I don't want to cancel, यानी कि दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना है, यानी कि मैं नहीं चाहता कि मेरा order cancel हो, I don't want to cancel, आपको ये वाला सेलेक्ट कर देना है। तो जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ से भी बहुत सारी चैट्स आ जाएंगी। तो यहाँ पर दो चैट आएंगी Flipkart की तरफ से, no I am good, my issue is not resolve. तो यहाँ पर आपको आपको रिप्लाई कुछ नहीं देना, आपको रिप्लाई में क्या लिखना है, यहाँ पर इन दोनों में से किसी ऑप्शन को आपको सिलेक्ट नहीं करना है, आपको क्या लिखना है C U S T customer सर्विस, तो आपको कस्टमर भी लिख सकते हैं या कस्टमर सर्विस भी लिख सकते हैं। तो जैसे ही आप कस्टमर सर्विस लिख के यानी कि सेंड कर देंगे इनको, तो चैट थोड़ा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। तो आपको थोड़ा पर वेट करना है, इनकी तरफ से ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर फिर दो ऑप्शन आएंगे। अब ये बोल रहा है कि आपको कस्टमर केयर से किस मतलब वे में बात करनी है, यानी कि कॉल पर करनी है, चैट पर करनी है। तो दोस्तों आप करेंगे रिक्वेस्ट कॉल, यानी कि हमें पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। हम उनको कॉल पर खुद बताएंगे कि हमें बाई मिस्टेक से हमारा order cancel हो गया, प्लीज मेहरबानी करके हमें हमारा order दोबारा से कर दीजिएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप लिखेंगे रिक्वेस्ट कॉल, तो उसके बाद यहाँ पर बोलेगा कि आपको अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट करनी है, तो हम कर देंगे अपनी लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्ट। तो जैसे ही आप भी इंग्लिश सेलेक्ट कर देंगे तो थोड़ा आपको यहाँ पर वेट कर लें, तो आपके सामने भी आपका फोन नंबर आ जाएगा। आप जिस भी फोन नंबर पर आपने कस्टमर केयर से बात करनी होगी, यानी कि जो भी आपका Flipkart अकाउंट में होगा तो वो नंबर आपका आ जाएगा, तो आपको उस नंबर को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप नंबर भी सिलेक्ट कर देंगे तो थोड़ा आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। देखिए क्या बोल रहा है, we are connected your call, हम कॉल करेंगे एक्सक्यूटिव your estimate 2 minute. ये देखिए 12 मिनट के अंदर अंदर ये देखिए Flipkart की तरफ से हमें कॉल आ गई। तो दोस्तों आप क्या करना है, आपको हो सकता है आपको 2 मिनट के बाद Flipkart की तरफ से कॉल आई। तो दोस्तों ये देखिए हमारी तरफ Flipkart की कॉल हमारे नंबर पर आ गई। तो दोस्तों जैसी आपको भी Flipkart की कॉल आ जाएगी तो आपको कॉल रिसीव करनी है। तो जैसे ही रिसीव करेंगे तो उनको बोला भाई मिस्टेक मुझे order cancel हो गया था, तो प्लीज हमें दोबारा से इस order को रिटर्न करना है सेम प्रोडक्ट को सेम प्राइस में। तो दोस्तों आपका जो है order फिर से बुक हो जाएगा, यानी कि आपको वो सेम प्राइस पर आपको दोबारा से यानी कि Flipkart पर order हो जाएगा उस प्रोडक्ट का। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो cancel हुए order को दोबारा से order कर सकते हैं। दोस्तों ये थी कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन, I hope कि आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.